दोस्तों मैं आज आपको स्पीकर भरना बताऊंगा ओवल वाला, जो कि आपको पता ही है, देख सकते हैं अंडे आकार का स्पीकर मैं आज आपको भरना सिखाऊंगा, जो कि कार के अंदर लगे हुए होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले जो कि कौन है, ठीक है, तो ये है स्पाइडर, इसको बोलते हैं स्पाइडर, और आपको ये कॉइल, ठीक है, ये आपको ईज़िली मार्केट में सामान देखने को मिल जाएगा। जहाँ पर आपको स्पीकर का सामान देखने को मिलता है, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट, तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा। और सबसे पहले स्पीकर को भरने से पहले इसको सबसे पहले फाड़ने के बाद में आपको इसको सफाई अच्छी करनी है, ताकि हमारी कॉल में आवाज़ अच्छी आए। यानी कि कोई स्पीकर देख सकते हैं कचरा भी बहुत सारा इसके अंदर देखने को मिला है, तो सफाई जितनी अच्छी होगी इसके अंदर बिल्कुल कचरा नहीं होगा, तो हमारा इस जो है स्पीकर बिल्कुल अच्छी तरीके से जंप करेगा, ठीक है। देख सकते हैं मैं आपको स्टेप बाय स्टेप जल्दी जल्दी बता रहा हूँ, क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए मैंने वीडियो को फास्ट कर दिया है, ठीक है। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से साफ़ कर लेना, और काफ़ी सारा कचरा इसके अंदर निकला है। अब देखिए बहुत अच्छी तरीके से कॉइल इसके अंदर बैठ रही है। अब आपको क्या करना है, स्पाइडर के अंदर कॉइल देख सकते हैं अभी फंसेगी नहीं, क्योंकि दोस्तों ये कुछ आउट बैलेंस कभी-कभी आ जाता है। तो यहाँ पर देखिए आपको क्या करना होगा, आप, आपको काटना होगा स्पाइडर को। यहाँ पर जो कि मैं कैंची की मदद से कट कर लेता हूँ स्पाइडर को, और आपको बड़ी ही सावधानी से उसको कट करना है। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको कट करना है बड़ी सावधानी से। अगर इसके अंदर ज़्यादा बड़ा गड्ढा हो गया तो हमारा ये स्पाइडर कोई भी काम का नहीं रहेगा, ठीक है। कॉइल इसके अंदर टाइट फंसनी चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखिए। तो देख सकते हैं कुछ आप ही के सामने मैं इस तरीके से इसके अंदर कट कर रहा हूँ। देख सकते हैं आप कैंची की मदद से बड़ी आसानी से काट सकते हैं। मैं कपड़े काट कपड़े काटने वाली कैंची से इसको कट कर रहा हूँ, ठीक है। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से कट हो चुका है स्पाइडर। इसको हम और कट कर लेंगे बाद में, पहले देखते हैं। जी हाँ, अब देख सकते हैं कॉइल बिल्कुल अच्छी तरीके से अब इसके अंदर फिट हो रही है। तो इसका एक्स्ट्रा पार्ट जो कि बचे हुए हैं तो उसको भी हम साफ अच्छी तरीके से कर लेते हैं कटिंग करके। देखिए, ठीक है, अब देखिए कॉइल अच्छी तरीके से फंस चुकी है, ठीक है। सबसे पहले आपको मैट लेने हैं इसके वायर को, क्योंकि वायर आपको पता ही है ऊपर आने हैं। और देखिए, और आपको कॉइल सेट कर लेनी है, इतनी बार कॉइल निकलनी चाहिए। देखिए थोड़ी सी देख सकते हैं, सौ में से देख सकते हैं पच्चीस परसेंट को कॉइल को बाहर होना चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखिए। और देख लीजिए चारों तरफ से बराबर होना चाहिए। अब क्या करना है आपको, स्पाइडर तो आपका बाद में ही चिपकेगा, तो सबसे पहले अब हमें कॉइल को चिपकाना है। जी हाँ, अब देखिए इस तरीके से आपको कॉइल बिठा लेनी है और इतनी आपको बाहर रखनी है बीस से पच्चीस परसेंट, ठीक है। अब क्या करना है, तो इसको बॉन्ड टाइट से मैं चिपका लेता हूँ, ठीक है, जो कि स्पीकर वाले शॉप पे अलग-अलग कंपनी की भी मिलती है, तो मैं बॉन्ड टाइट का यूज़ कर रहा हूँ, जो कि फास्ट वाली है, जो कि पाँच से दस मिनट के अंदर अच्छी तरीके से सेट हो जाती है। आपको पता ही है कि दोनों ट्यूब को बराबर मात्रा में मिलाना होता है, तो इसको हम बराबर मात्रा में मिला लेते हैं। देखिए, ठीक है, तो उसको बराबर मात्रा में मिला लेना। अगर आपको बॉन्ड टाइट नहीं मिलती है तो आप स्पीकर का सामान जहाँ से लाते हैं तो आप बोलिए कि हमें फास्ट वाली दे दीजिए बॉन्टाइट या कोई अदर ट्यूब चिपकाने के लिए, देख सकते हैं। ठीक है, देख लीजिए कुछ इस तरीके से कर लेना है, क्योंकि जब बहुत जल्दी सूख जाती है, करीब पाँच से दस मिनट इसको सेट होने में लगते हैं और काफ़ी अच्छी तरीके से हार्ड हो जाती है। और जैसे ही हम इसको मिलाएंगे तो दोस्तों ये अच्छी तरीके से मिल जाएगा, तो इसका कलर दोस्तों बिल्कुल वाइट हो जाता है, देख सकते हैं आप, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट था, अब इसका कलर वाइट हो चुका है, यानी कि अब हमारी बॉन्टाइट या जो भी आप ट्यूब बोलें तो अच्छे तरीके से यहाँ पर मिल चुका है। ठीक है, अब इसको अच्छे तरीके से हमें कॉयल के ऊपर लगा लेना है ताकि हमारे कॉयल स्पाइडर के ऊपर अच्छी तरीके से चिपक जाए। ठीक है, इसको देख सकते हैं इस तरीके से लगा लेना है और इसको छोड़ देना है चिपकने के लिए, अच्छी तरीके से सेट हो जाएगी करीब करीब पाँच मिनट में। ठीक है, पाँच से दस मिनट लेती है। तो ये सेट होने के बाद में आपको क्या करना है, अगर आपका कॉर्न बिल्कुल फिक्स आता है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो आपको कॉर्न को भी कट करना होगा। तो देखिए मैं इसको कॉर्न को भी कट कर लेता हूँ। अगर आपका जो है कॉर्न फिक्स आ रहा है, स्पाइडर फिक्स आ रहा है, तो आपको कोई भी कटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, आप इस बात का ध्यान रखिए, क्योंकि जो है कॉर्न यहाँ पर फिक्स नहीं बैठ रहा है तो कॉर्न को हमें कट कर लेना है, मैंने आपको बताया ही है। ठीक है, अगर आपके पास देख सकते हैं इस तरीके से बड़ी आसानी से आप इसको कट कर सकते हैं। ठीक है, तो देख सकते हैं अच्छी तरीके से यहाँ पर हम हमारा कॉर्न भी कट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, अब हमें चिपकाना है स्पाइडर। अभी तो हमने कॉइल को सेट करा था, अब हमें स्पाइडर को चिपकाना है। स्पाइडर को चिपकाने के लिए आप जो है देख सकते हैं इस तरीके से मैक्सो बॉन्ड या फेबी बॉन्ड आता है, बहुत सारे मार्केट में मिलती है, तो आप बड़ी आसानी से उसको चिपका सकते हैं स्पाइडर को। कुछ इस तरीके से स्पीकर आप स्पीकर पर आपको एडिसिव बोलते हैं इसको, तो एडिसिव लगा लेना है कुछ इस तरीके से। देखिए मैं आज आपको जो है स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। ठीक है, लगाने के बाद यहाँ पर क्या करना है आपको, अब इस पर चिपका देना है स्पाइडर। ठीक है, स्पाइडर आपको चिपका लेना है और सामने ही इसके वायर रखने हैं कॉइल के, नहीं तो कभी-कभी भूल जाएं आप। तो देखिए, ठीक है, देख सकते हैं ये सामने बिल्कुल वायर हमारे कनेक्टर के सामने अब आ चुके हैं और अब हमारा स्पाइडर सेट हो जाएगा। ठीक है, इसको थोड़ा टाइम लगता है सूखने में, आपको पता ही होगा अगर आप स्पीकर वगैरह भरते हैं तो। ठीक है, तो इसको हम अच्छी तरीके से थोड़ा दबा देते हैं ताकि अच्छी तरीके से ये सेट हो जाए। अब दोस्तों हमारी बारी आती है कॉर्न की, क्योंकि दोस्तों हमारी कॉइल तो चिपक चुकी है, अब कॉर्न हम बड़ी इसके अंदर आसानी से बैठा सकते हैं। तो यहाँ पर अब कॉर्न के ऊपर भी मैं एडिसिव यहाँ पर लगा लेता हूँ ट्यूब को कुछ इस तरीके से, और उंगली से आप अच्छी तरीके से फेर दीजिए ताकि पूरे में अच्छी तरीके से ये फैल जाए, ताकि हमारा स्पीकर जंप होने के बाद फटे ना। ठीक है, तो कभी कभी स्पीकर भी उपट जाता है, तो अच्छी तरीके से इस पर बॉन्ड लगा लें और कॉयल में इस तरीके से निकाल दें। ठीक है, अब ये देख सकते हैं, अब इसके ऊपर भी आपको बॉन्डाइट लगा लेना है कॉयल के ऊपर। ठीक है, कॉयल के ऊपर भी आपको लगाना है बॉन्टाइट और हमारा स्पीकर सक्सेसफुली इस तरीके से भर चुका है। दोस्तों बस दोस्तों इसके अंदर आपको वायर लगानी है और आपका स्पीकर सक्सेसफुली भर चुका है और ऊपर आपको बॉन्टाइट लगानी है, डस्ट कैप लगा देनी है और आपका सक्सेसफुली स्पीकर भरना मैंने आपको शॉर्ट वीडियो बताया। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।